हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सपना गोयल और मेरे चैनल का नाम है Sapna Goel 1985 और इस वीडियो के थ्रू आप रीड कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, लर्न कर सकते हैं क्लास सेवेंथ की history lesson six towns traders and crafts persons के नोट्स को। और ये वीडियो ENGLISH MEDIUM में है, एक हिंदी मीडियम वीडियो भी है और इस लेसन से रिलेटेड लेसन की एक्सप्लेनेशन के लिए भी एक वीडियो है। सो हम शुरू कर रहे हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स से। इन सब के ऊपर एमसीक्यूज भी आ सकते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स भी आ सकते हैं और वन मार्कर्स जितने भी होते हैं या डेफिनेशंस होती हैं वो भी आ सकती हैं। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है पूरे चैप्टर से छोटे-छोटे पॉइंट्स जिनके ऊपर बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं। और ये है कुछ और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स। और इस वीडियो में मैंने कुछ भी एक्सप्लेन नहीं किया है। एक्सप्लेनेशन के लिए जैसा मैंने कहा वीडियोस हैं, दो वीडियोस इसी चैप्टर की हैं जो इस चैप्टर को इंग्लिश में एक्सप्लेन कर रही हैं और दो वीडियोस हैं जो कि हिंदी में एक्सप्लेन कर रही हैं। लिखा हुआ सब कुछ इंग्लिश में है लेकिन वो हिंदी में एक्सप्लेन कर रही हैं। तो वो आप मेरे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं, समझ सकते हैं। उसमें बहुत फ्लो चार्ट्स एंड मैप्स का यूज़ किया गया है। सो ये है फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन जो है वो थंजावुर के ऊपर है। बेसिकली इस चैप्टर का क्रक्स क्या है? ये चैप्टर पुराने TOWNS की बात कर रहा है कि जो कुछ शहर इम्पॉर्टेंट थे वो क्यों थे। कुछ शहर इसलिए इम्पॉर्टेंट थे क्योंकि वहाँ पे कोई बहुत बड़ा मंदिर था, कुछ इसलिए इम्पॉर्टेंट थे क्योंकि वहाँ से एम्पायर का कामकाज चलता था, कुछ पोर्ट TOWNS थे यानी समुद्र के किनारे बसे हुए थे तो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट के लिए इम्पॉर्टेंट थे, और कुछ जो थे फिश टाउन थे या मछली का व्यापार बहुत ज़्यादा होता था, वो भी समुद्र के किनारे बसे हुए थे। सो थंजावुर एक टेम्पल टाउन भी था और क्योंकि वहाँ पे मंदिर थे बहुत फेमस और वहाँ से रिवर कावेरी भी होके गुजरती थी, पानी की कोई कमी नहीं थी और एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर भी था, ट्रेडिंग बहुत होती थी वहाँ पे और राजा का दरबार भी वहीं पे लगता था। सो कामकाज बहुत होता था थंजावुर से। द नेक्स्ट क्वेश्चन है कि TOWNS क्यों ग्रो हो गए टेम्पल्स के अराउंड, क्यों नगर बस गए मंदिरों के आसपास? क्योंकि भाई वहाँ पे लोगों को बहुत काम मिला, राजा लोग बहुत डोनेशन देते थे, बहुत फेस्टिवल्स होते थे और बहुत सारे लोग वहाँ पे आके बसे, जैसे वर्कर्स हैं या पंडित लोग हैं या TRADERS हैं, क्योंकि काम बहुत मिलता है। अगर आप हरिद्वार में जाके देखें तो वहाँ पे कितने होटल्स एंड रेस्टोरेंट्स खुले हुए हैं क्योंकि वहाँ पे काम मिलता है इन सब चीज़ों का। टैक्सी ड्राइवर्स बहुत मिलेंगे वहाँ पे।
और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है how important were the crafts persons for building and maintenance of temples. So temples की मेंटेनेंस का काम और उनकी कंस्ट्रक्शन का काम क्राफ्ट पर्सन्स ही करते थे, क्योंकि उनको आर्किटेक्चरल स्टाइल्स नए नए देना आता था। और देखते हैं आप दीवारों पे कितनी तरह की जो डिज़ाइंस बने होते हैं वो सब CRAFTSPERSONS ही करते हैं या पिलर्स के ऊपर होते हैं। And then next question, what were the problems encountered by merchants? So merchants को बड़ी दिक्कत होती थी जब भी वो एक सामान अपना एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते थे तो बहुत बार उनके सामान की चोरी हो जाती थी। इसलिए generally they travelled in caravans. Caravan मतलब या कारवां जिसको हम कहते हैं, ग्रुप्स में मूव करते थे। कैरावान वैसे एक गाड़ी भी होती है जिसमें आप सो भी सकते हैं, खाना भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो कारवां की बात हो रही है that is a group, ताकि वो लोग बचे रहें किसी भी अटैक से। सो ये अगेन एक ऐसा क्वेश्चन है जिसपे जनरली वन मार्कर्स आ जाते हैं कि पिलग्रिमेज सेंटर्स जहाँ पे जो कि इंपॉर्टेंट टाउनशिप्स में डेवलप हो गए, यानी कुछ ऐसे जगह, मंदिर तो बहुत जगह होते हैं आपके आस पड़ोस में भी हैं, लेकिन कुछ मंदिर बहुत फेमस हो गए, जैसे भील स्वामिन और भिलसा या विदिशा जो कि मध्य प्रदेश में है, वृंदावन जो कि यूपी में है, गुजरात का सोमनाथ, तमिलनाडु का मदुरई, आंध्र प्रदेश में तिरुपति, तमिलनाडु नाडु में कांचीपुरम या तिरुवन्नमलई। सो ये कुछ टेम्पल्स बहुत ज़्यादा फेमस हो गए और उन टेम्पल्स की वजह से वो पूरा जो एक छोटा सा इलाका था वो एक बड़े शहर में तब्दील हो गया जहाँ से बहुत ट्रेड या व्यापार या व्यापार होता है। अब हम्पी की बात इस चैप्टर में मेजरली वैसे तो सूरत, हम्पी, मसूलीपट्टनम और थंजावुर चार TOWNS की बात हुई है। सो हम्पी किसके लिए फेमस था? अपने आर्किटेक्चर के लिए। अ, हम्पी एक वेल फोर्टिफाइड सिटी था, मतलब एक वॉल्ड सिटी था और वॉल की कंस्ट्रक्शन में भी कोई सीमेंट यूज़ नहीं किया गया था। ये सब मैंने समझाया है अपनी वीडियो में पिक्चर्स के साथ कि किस किस तरह से इंटरलॉकिंग टेक्निक्स के थ्रू ब्रिक्स को आपस में जोड़ा जाता था। और हम्पी ट्रेडिंग के लिए भी था, लेकिन अपने आर्किटेक्चर के लिए वो बहुत जाना गया। और मद्रास के ब्लैक TOWNS में कौन रहते थे? सो, जो व्यापारी लोग होते थे या कम पैसे वाले लोग होते थे वो ब्लैक TOWNS में रहते थे, और जो वाइट रूलर्स होते थे वो थोड़े अमीर एरियाज में रहते थे मद्रास में, जिसको आज हम चेन्नई कहते हैं, जो कि तमिलनाडु की कैपिटल है। सो दूर दूर से लोग सूरत क्यों आते थे? सूरत और थंजावुर इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शंस में से एक है। तो सूरत एक पोर्ट टाउन था, यानी इस किनारे पे बसा हुआ था, समुद्र के किनारे पे, और वहाँ से बहुत सारे शिप्स चलते थे, मक्का के लिए जाते थे। सूरत के टेक्सटाइल्स बहुत फेमस थे, आज भी बहुत फेमस है। सूरत की हुंडीज़ दूर दूर मार्केट्स में भी फेवर होती थी।
और बहुत सारे पार्क्स, बिल्डिंग्स वगैरह भी थे। बट मेजरली वो फेमस था पोर्ट टाउन की वजह से, समुद्र के किनारे की पे होने की वजह से वहाँ से बहुत सारी ट्रेडिंग पॉसिबल थी। The next question, give an account of small towns that developed during the medieval period. उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है कि छोटे टाउन्स में क्या-क्या होता था। वहाँ पे मार्केट्स होती थी, फोर्टिफाइड पैलेसेस यानी किले होते थे, TRADERS होते थे, स्ट्रीट्स होती थी, वहाँ पे भी मार्केट्स होती थी, और बहुत सारे तरह के क्राफ्ट वर्क या दूसरा सामान बेचा जाता था। So what were the reasons of decline of Surat? मतलब सूरत की इंपॉर्टेंस धीरे-धीरे क्यों ख़त्म हो गई? पहले ये तीन इंपॉर्टेंट TOWNS थे, सूरत, हम्पी एंड मसूलीपट्टनम। फिर नए TOWNS आ गए। जब ब्रिटिश आए तो उन्होंने नए TOWNS बना लिए, बॉम्बे, कैलकाटा एंड मद्रास। सो जब सूरत के पास ही है बॉम्बे, सो जब बॉम्बे में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने हेडक्वार्टर्स शिफ्ट किए, वहाँ से ट्रेडिंग शुरू की, और जब पोर्चुगीज़ थे उन्होंने कई सारे सी रूट्स को कंट्रोल कर लिया, और मुग़ल एम्पायर जो थी वो सूरत से बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग करती थी। तो जब मुग़ल एम्पायर धीरे-धीरे ख़त्म होने लगी, उनका रुतबा ख़त्म होने लगा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पहचान बढ़ने लगी, तो सूरत की भी डिक्लाइन हो गया, मतलब सूरत ने भी अपनी इम्पोर्टेंस को खो दिया। और temple towns, give reasons for the growth of temple towns. तो मंदिर नगर या जिन शहरों में मंदिर होते थे वो क्यों ग्रो हुए? क्योंकि भाई उनको बहुत सारा डोनेशन मिलता था और बहुत सारे अमीर लोग और जो व्यापारी होते थे या CRAFTSPERSONS होते थे वो लोग वहाँ पे सेटल हुए, क्योंकि वहाँ पे बिजनेस बढ़ता था। क्योंकि जहाँ पे भी बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आता है वहाँ पे बिजनेस भी बहुत अच्छा होता है। और ये है इस चैप्टर का MAP WORK, जिसमें सूरत, हम्पी, मसूलीपट्टनम, बिदार, अहमदाबाद, ये प्लेसेस इंपॉर्टेंट हैं। बिदार यहाँ का बिदरी वर्क बहुत फेमस था। और वैसे बॉम्बे, कैलकाटा, मद्रास इनकी भी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि ये न्यू TOWNS इमर्ज हुए। इस मैप में नहीं है मगर आप मार्क कर सकते हैं उसको। Thank you so much. Like and subscribe करना ना भूलें।